गोपालगंज और मोकामा में उपचुनाव के लिए वोटिंग जारी है। मतदान केंद्र पर मतदाताओं की लंबी लंबी कतार लग गई है। मतदान केंद्रों पर सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता कर लिया गया है। महागठबंधन और बीजेपी के बीच टक्कर है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, आज उपचुनाव के लिए वोटिंग हो रही है। गोपालगंज और मोकामा, इन दोनों ही सीटों पर वोटिंग लगातार जारी है। सुबह सात बजे से वोटिंग चल रही है और शाम छह बजे तक ये वोटिंग चलेगी। गोपालगंज में जहां एक तरफ तिकोनिया मुकाबला देखने को मिल रहा है, वहीं दूसरी तरफ मोकामा की अगर हम बात करें तो यहां पर दो महिला उम्मीदवार चुनावी मैदान में है। देखने वाली बात होगी कि गोपालगंज जो पंद्रह साल से बीजेपी के पाले में है और मोकामा जो शुरुआत से ही अनंत सिंह का गढ़ रहा है, क्या इन दोनों सीटों पर समीकरण में कुछ बदलाव होगा? क्या इन दोनों ही सीटों का इतिहास बदल जाएगा इस बार के इस उपचुनाव में, या फिर जो इतिहास अब तक है वो यूं ही बरकरार रहेगा? लेकिन इससे पहले अगर हम बात करें तो दोनों ही विधानसभा सीटों पर जो मतदान सुबह से जारी है, यहां पर पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, सुरक्षा के इंतजाम किए गए, मतदान केंद्रों को बेहतर तरीके से सजाया गया है। किसी तरह की यहां पर जो मतदाता आएंगे उन्हें कोई दिक्कत ना हो, इसका भी पूरा ख्याल रखा गया है। वोटर्स को कोई दिक्कत ना हो, इस चीज का पूरा ख्याल रखा गया, पूरी व्यवस्था वहां पर की गई है। और देखिए यहां पर सावधानी पूरी तरह से बरती जा रही है। हालांकि दो सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके आप देखेंगे लोगों के बीच कितना ज्यादा उत्साह है, सभी की निगाहें टिकी है मोकामा पे, क्योंकि मोकामा ये एक ऐसी सीट है जहां अब तक बीजेपी अपना खाता नहीं खोल पाई है। क्या यहां पर बीजेपी खाता खोल पाएगी या नहीं खोल पाएगी? क्योंकि अब तक के इतिहास की अगर हम बात करें तो अब तक भारतीय जनता पार्टी इस सीट को यानी कि मोकामा विधानसभा सीट को अपने सहयोगी दलों के लिए छोड़ती रही है, लेकिन इस बार मोकामा से भी ताल ठोक दिया है भारतीय जनता पार्टी ने और यहां से चुनावी मैदान में महिला उम्मीदवारों को उतारा गया है। तो देखिए मतदान शुरू होने से पहले दो जगहों पर चुनाव कर्मियों ने सारी तैयारियों का जायजा लिया कि किसी तरह की कोई कमी ना हो। हालांकि आपको बता दें कि लगातार यहां पर जिस तरह से वोट को लेकर तैयारी की गई है, लोग यहां पर पहुंच रहे हैं, इससे उम्मीद यही की जा रही है कि ये 2025 से पहले का एक सेमीफाइनल है। 2025 में एक बार फिर से विधानसभा के चुनाव होने हैं बिहार में, जो कि फाइनल मुकाबला होगा, लेकिन फिलहाल सेमीफाइनल के तौर पर इसे देखा जा रहा है क्योंकि अब तक एनडीए के साथ जेडीयू का मिलाप था, ये दोनों पार्टियां साथ थी, लेकिन अब जेडीयू जब से विलय हुई है, महागठबंधन की सरकार बनी है, तब से बीजेपी अपने आधार को खोजने में लगी हुई है और कैडर वोटों के साथ बीजेपी यही चाहती है कि अब इन दो सीटों पर भी समीकरण बदल जाएं।
तो देखिए, फिलहाल ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं गोपालगंज और मोकामा से, जहां उपचुनाव के लिए वोटिंग जारी है। मतदान केंद्र पर मतदाताओं की लंबी लंबी कतार लगी हुई है और यहां पर अभी भी वोटर्स पहुंच रहे हैं। मतदान केंद्रों पर सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। महागठबंधन और बीजेपी के बीच टक्कर है। तो फिलहाल इस वक्त की ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां बिहार में होने वाले दो सीटों के उपचुनाव को लेकर काफी ज्यादा लोगों के बीच उत्साह है। देखिए, पिंक बूथ भी तैयार किया गया है और यहां पर लोग कैसे पहुंच रहे हैं वो भी तस्वीरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं।
हम तो चाह रहे हैं कि कोई भी आवे, लेकिन विकास होना चाहिए। विकास ढंग के नहीं हो रहा है। कोई दस बार, पाँच बार, चार बार बन रहा है, लेकिन जो चाहिए जमीन लेवल पर वो विकास नहीं हो रहा। विकास के मुद्दे पर हम चुनाव करने के लिए आए हैं।
हम लोग युवा हैं, रोजगार के मुद्दे पे वोटिंग कर रहे हैं। नहीं, विकास और भी यहाँ पे लोकल विकास भी उतना नहीं हो रहा है।
लोकल विकास हुआ है?
हुआ है, थोड़ा बहुत हुआ, उतना जितना होना चाहिए उतना नहीं हुआ।
विकास करिएगा, बाल बच्चा के रोजी रोटी दीजिएगा, और क्या करिएगा। विकास तो करबे किए हम लोग के, जहाँ पर माने किसे कुछ माने रोग बीमारी होता है, दुख सुख के भार एक लोटा पानी लेके हाजिर रहता है ऐसे। अब ऐसा होगा कि तुम दो लाख रुपया कोई सर देगा और वो हमरा दुआरी पर अबे नहीं करेगा, तो वो ऐसा बात नहीं ना, भाई बहन मैंने मिल को।
हम लोग विकास चाहते हैं।
विकास
विकास चाहते हैं। हो रहा है सर, विकास हो रहा है, मौका देना चाहिए आदमी को। तो हम लोग आओ चाहते हैं कि आओ विकास होवे।
होगा
विकास का मुद्दा।
विकास का आप किस तरह का विकास का मुद्दा आप किस तरह का चाहते हैं?
सारी सुविधाएं हो, एजुकेशन हो, शहर का विकास हो।
तो एजुकेशन और शिक्षा स्वास्थ्य के लेकर आप मतदान कर रहे हैं अभी?
हाँ।
हाँ।
विकास का मुद्दा हो, बेरोजगारी दूर हो, इसी विकास का मुद्दा है।
तो किस तरह के विकास चाहते हैं आप?
जो मूलभूत जो भी विकास होता है उसके लिए।
तो देखिए, फिलहाल लोगों से भी जब हमारे संवाददाता ने बात करने की कोशिश की तो यहाँ लोगों के मुद्दे बहुत खास हैं। लोगों का कहना है कि शिक्षा, स्वास्थ्य ये बेहतर तरीके से और अच्छे हो सके, बेहतर हो सके, यही हम चाहते हैं। यानी एक बार फिर से मोकामा और गोपालगंज की जनता का मुद्दा है विकास, उनके क्षेत्र का विकास, ताकि न केवल उनके क्षेत्र का विकास हो बल्कि उस क्षेत्र में रह रहे लोगों का भी विकास हो सके, क्योंकि गांव का विकास होगा, किसी शहर का विकास होगा, तभी वहां के लोगों का विकास भी हो पाता है। सरकारी सुविधाएं भी तभी वहां पर पहुंच पाती हैं। किसी छुटपुट गाँव में अगर वहां पर सरकार की नजर नहीं जाती है तो वहां पर सुविधाओं से वंचित लोगों को रहना पड़ता है। लेकिन मोकामा और गोपालगंज, इन दोनों ही सीटों को लेकर लोगों का कहना है कि हम चाहते हैं हमारे क्षेत्र का विकास हो, और विकास करने के लिए जहां एक तरफ महागठबंधन की सरकार कोशिश में जुटी है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का नारा है सबका साथ सबका विकास। तो क्या सबके साथ के साथ भारतीय जनता पार्टी विकास के आधार पर आगे बढ़ पाएगी? क्योंकि देखिए, हमने देखा था, चाहे वो उत्तर प्रदेश के चुनाव रहे हों, चाहे वो उत्तराखंड के चुनाव रहे हों, लगातार भारतीय जनता पार्टी विकासी परियोजनाओं को आधार बनाते हुए और इसी के आधार पर चुनावी मैदान में उतरी। और जिस तरह से एक के बाद एक सीएम योगी आदित्यनाथ रहे हो या फिर पुष्कर सिंह धामी रहे हो उत्तराखंड में, इन सभी ने जनता के लिए काम किया, विकासी परियोजनाओं की सौगात दी और विकासी परियोजनाओं की सौगात देने के साथ ही जनता के दिलों में जगह बनाई। तो क्या ये जगह भारतीय जनता पार्टी बिहार में भी बना पाएगी? ये सबसे बड़ा सवाल है। देखिए, गोपालगंज की अगर हम बात करते हैं तो गोपालगंज तो पहले से ही भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है। गोपालगंज विधानसभा सीट से देखिए तिकोनिया मुकाबला है इस बार, और इस बार देखना यह होगा कि कौन सा उम्मीदवार परचम लहराता है, किसकी जीत होगी और किसको मिलेगी हार, यही है बड़ा सवाल। तो देखिए, आपको बता दें कि फिलहाल मोहन प्रसाद गुप्ता महागठबंधन की ओर से हैं, इंदिरा यादव बीएसपी की ओर से और साथ ही कुसुम देवी जो कि भारतीय जनता पार्टी की ओर से चुनावी मैदान में उतारी गई हैं। ये हम बात कर रहे हैं गोपालगंज विधानसभा सीट की, जहां आज मतदान हो रहा है। इन तीनों प्रत्याशियों में से आखिर जनता का विकल्प कौन होगा, इस पर सभी की निगाहें टिकी हैं। हालांकि लोगों का अभी यही कहना है कि विकास हम चाहते हैं और विकास जो सरकार करेगी हम उसी को वोट देंगे। अब जनता के मन में वो कौन सी पार्टी है, वो कौन सी प्रतिनिधि हैं जिन्हें वो मानते हैं आदर्श अपना और सोचते हैं कि इन्हीं के आधार पर आगे उनका विकास हो पाएगा, उनके क्षेत्र का विकास हो पाएगा। तो देखिए, आपको मोकामा विधानसभा सीट की, चलिए पहले आपको ग्राफिक्स के जरिए दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। उपचुनाव का दंगल जो है गोपालगंज विधानसभा सीट पर तिकोनिया बना हुआ है। मोहन प्रसाद गुप्ता महागठबंधन की ओर से चुनावी मैदान में उतारे गए, वहीं बीजेपी और बीएसपी इन दोनों पार्टियों की ओर से महिलाओं को चुनावी मैदान में उतारा गया है। बीएसपी ने इंदिरा यादव को चुनावी मैदान में उतारा है, जबकि कुसुम देवी को बीजेपी ने चुनावी मैदान में उतारा। तो आखिर इस चुनावी ट्रायंगल में जीत किसकी होगी, किस पर लगेगा टिक, ये तो छह तारीख को ही साफ हो पाएगा, क्योंकि छह तारीख को रिजल्ट भी आ जाएगा। मोकामा सीट का इतिहास बेहद खास रहा है, लेकिन इसी बीच गोपालगंज की सीट भी बेहद खास हो जाती।